आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ ecco VPN application को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो ये एप्लीकेशन है क्या और इसे अपने फ़ोन में कैसे use kare, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो सबसे पहले तो प्ले स्टोर के अंदर जाएंगे और प्ले स्टोर में जाने के बाद इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में डाउनलोड करेंगे। उसके बाद इसके बारे में और भी जानकारी चाहिए तो अबाउट this app का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके इसकी पूरी जानकारी आप जो है ले पाएंगे। उसके बाद इसके रिव्यूज़, रेटेड वगैरह आपको देखने हैं तो वो भी यहाँ पर आप कम्प्लीटली देख पाएंगे। अब कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और गाइस जैसे ही एप्लीकेशन ओपन करेंगे उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले आपको करना क्या होगा। सबसे पहले तो जो स्मार्ट सर्वर लिखा हुआ है इसके ऊपर टैप करना होगा और जितने भी सर्वर यहाँ पर अवेलेबल रहेंगे वो सारे यहाँ पर आपके सामने जो है आ जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर इसमें से जो भी आपको कनेक्ट करना है उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर अलाउ पे क्लिक करेंगे और देखेंगे यहाँ पर जो है कनेक्टिंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। अब नीचे की साइड में कनेक्टिंग चल रही है, तब तक यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट करेंगे। अब गाइस देख सकते हो रिजल्ट के अंदर यहाँ पर कनेक्टेड सक्सेसफुली दिखा रहा है। यहाँ से हम होम पेज में जाएंगे। अब देखेंगे जो भी सर्वर हमने कनेक्ट किया था वो सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर टिक लग चुका है। टाइमर अगर ख़त्म हो जाने के बाद ऐड करना तो यहाँ से आप ऐड भी कर सकते हैं, ठीक है। सेटिंग्स में जाना तो यहाँ से सेटिंग्स में जा सकते हो, शेयर करना तो शेयर भी आप जो है कर पाएंगे। अब सब कुछ कंप्लीट होने के बाद आप चाहते हो कि मैं फिर से डिसकनेक्ट करना चाहता हूँ तो कैसे करेंगे, तो ये जो कनेक्टेड लिखा हुआ उसके ऊपर की साइड में देख सकते हो ग्रीन टिक है, इसी के ऊपर हम टैप करेंगे और एक ही क्लिक के अंदर यहाँ से जो ये डिसकनेक्ट हो जाएगा और चलेगी यहाँ पर जो है डिसकनेक्टिंग, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं।